हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे SSC JE के प्रीवियस ईयर लेक्चर सीरीज़ में। तो गाइस, जैसा कि आप लोग को पता है कि हम SSC JE का जो 2019 के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं और ये सब्जेक्ट वाइज हम सॉल्यूशन देख रहे हैं, जिसमें कि हमारा जो सेकंड सब्जेक्ट ये चल रहा है आरसीसी। इससे पहले हम सोम सब्जेक्ट के जितने भी क्वेश्चंस आए हुए थे, जो आप लोग का 2018 का जो पेपर कराया गया था वो 23 सितंबर 2019 और 25 सितंबर 2019 को ही कराया गया था। तो इनके हम सब्जेक्ट वाइज गाइस क्वेश्चन देख रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आगे के क्वेश्चन, क्योंकि आरसीसी का ये हमारा सेकंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में हमने वो क्वेश्चंस जो पहले चैप्टर से आए हुए थे वो सारे कंप्लीट कर लिए थे। आज के इस चैप्टर में क्या होगा गाइज, इस बुक से हमारे क्वेश्चन का कलेक्शन है। जैसे कि आप लोग को पता है IES master की काफ़ी अच्छी पब्लिश की गई बुक है और काफ़ी गाइज इसकी रेटिंग बहुत अच्छी है। तो यहाँ पे आप लोग को मैं बता दूँ, ये सबसे पहला चैप्टर था हमारा जिसमें हमने इंट्रोडक्शन ऑफ जो आपका एलएसएम और डब्ल्यूएसएम से इससे जितने भी क्वेश्चन बने थे वो हमने कर लिए थे। सेकंड चैप्टर से स्टूडेंट्स हमारा कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, ठीक है। जो 2018 का हमारा पेपर हुआ था उसमें कोई भी क्वेश्चन हमारा नहीं पूछा गया था, तो इसलिए हम इसको नहीं करेंगे। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आप लोग का थोड़ा लेस इंपॉर्टेंट टॉपिक भी आप लोग का हो जाता है। उसके बाद बॉन्ड और जो आप लोग का डिज़ाइन ऑफ बीम है, ये जो बॉन्ड एंड एनकरेज जो आप लोग की डेवलपमेंट लेंथ होती है यहाँ से, और जो डिज़ाइन ऑफ बीम है, इससे जितने भी क्वेश्चन पूछे गए आज हम इस टॉपिक में इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करेंगे अपना पहला क्वेश्चन। ये हमारा थर्ड चैप्टर है, bond and anchorage. Question number आ जाता है ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन, जो तेईस सितंबर 2019 को आप लोग का इवनिंग शिफ्ट में 2018 के पेपर में पूछा गया था। यहाँ पे कह रहा है कि the design bond stress of M twenty grade of concrete. आप लोग को बताना है गाइस जो डिज़ाइन बॉन्ड स्ट्रेस होती है, ठीक है, वो आप लोग की कितनी होती है एम ट्वेंटी कंक्रीट ग्रेड के लिए। चार ऑप्शन आप लोग के पास गिवन है, इन चार ऑप्शन में से सही आंसर बताएंगे गाइस कमेंट करके कि सही आंसर क्या होगा। तो देखो गाइस, इसका जो सही आंसर हो जाता है आप लोग का वो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। यहाँ पे जिसका सही आंसर हो जाता है option number A one point two newton per M M square हो जाता है। अब क्वेश्चन ये बनता है कि सर हमको ये बताइए कि बॉन्ड स्ट्रेस होता क्या है। तो देखो होता क्या है कि आप लोग को पता है कि एक तरफ आप लोग की कंक्रीट होती है और एक तरफ आप लोग का स्टील होता है। इन दोनों के कॉम्बिनेशन से ही तो आप लोग का क्या बनता है, जो आप लोग की आरसीसी जो आप लोग की स्ट्रक्चर होती है वो कंबाइन होकर के बनती है। तो कंक्रीट और जो स्टील है इनके बीच प्रॉपर बॉन्डिंग आप लोग की हुई है या नहीं हुई है, तो उसकी जो स्ट्रेंथ होती है उसको चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, हमारी कुछ डिज़ाइन बॉन्ड स्ट्रेस हमारी क्या करी जाती है, कंसिडर करी जाती है। जो आप लोग का I S four five six आप लोग का कोड है 2000 वाला, इसने आप लोग को डिफरेंट डिफरेंट कंक्रीट की ग्रेड के लिए आप लोग को डिफरेंट डिफरेंट बॉन्ड स्ट्रेस की वैल्यू गिवन है, ठीक है। तो चलिए बात करेंगे उस टेबल की क्या क्या आप लोग के पास वैल्यू होती है।
सबसे पहला क्वेश्चन तो गाइज आप लोग का ये बनता है कि जो आप लोग की बॉन्ड स्ट्रेस होती है क्या केवल आप लोग की जो कंक्रीट की ग्रेड होती है इसके ऊपर डिपेंड करती है? सबसे पहला क्वेश्चन नहीं। यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूं जो बॉन्ड स्ट्रेस आप लोग के पास होती है जिसको आप सिग्मा बी डी कहते हो, ये कंक्रीट की ग्रेड के साथ साथ स्टील की ग्रेड के ऊपर भी डिपेंड करती है। ये क्वेश्चन कई बार Exam में पूछा गया है कि जो बॉन्ड आप लोग की स्ट्रेंथ होती है, स्ट्रेस होती है जो आप लोग की कंक्रीट और स्टील के बीच डेवलप होती है, ये क्या केवल एक के ऊपर डिपेंड करती है? नहीं, ये दोनों के ऊपर डिपेंड करती है। ये सबसे पहला क्वेश्चन बनता है। उसके बाद बात करेंगे, यहाँ पे एक तरफ आप लोग को ग्रेड दे रखी है कंक्रीट की और एक तरफ आप लोगों को बॉन्ड स्ट्रेंथ आप लोगों को गिवन है। लेकिन ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो प्लेन टेंशन बार के लिए हैं। किसके लिए है स्टूडेंट? प्लेन टेंशन बार के लिए, जिसको आप क्या बोलते हो, एफ ई टू फिफ्टी भी कुछ लोग इसको बोलते हैं, ठीक है, जिसको आप माइल्ड स्टील करके कंसीडर करते हो। तो अगर माइल्ड स्टील आपने यूज़ करी है तो उस केस में आप लोग की डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड के लिए कंक्रीट की डिफरेंट डिफरेंट बॉन्ड स्ट्रेस आप लोग की होती है। जैसे कि क्वेश्चन में आप लोगों से एम ट्वेंटी के लिए पूछा गया था तो इसका जो सही आंसर हो जाता है वो one point two newton per M M square हो जाता है। वहीं पर अगर आप लोग इसे एम ट्वेंटी फाइव के लिए पूछ लेता तो वन पॉइंट फोर हो जाता, एम थर्टी के लिए वन पॉइंट फाइव हो जाता, एम थर्टी फाइव के लिए वन पॉइंट सेवन, और अगर एम फोर्टी है या फिर उससे ज़्यादा है ग्रेड तो उसके लिए वन पॉइंट नाइन आप लोग के बॉन्ड स्ट्रेस होनी चाहिए, ठीक है। अब क्वेश्चन ये बनता है सर ये आप लोगों ने हमें किसके लिए बता दिया, प्लेन बार के लिए बता दिया। अगर हम बिल्डिंग में प्लेन बार यूज ना करके अगर हम F E four one five use कर लें या फिर हम एफ ई फाइव हंड्रेड यूज कर लें तो उस केस में हमारी जो बॉन्ड स्ट्रेस है वो कितनी होनी चाहिए। तो देखो अगर ये दोनों चीज़ें आप लोग को दे देता है तो उस केस में जब आप लोग के पास डिफॉर्म्ड बार होती है तो इस केस में हम क्या क्या होता है, जो बॉन्ड स्ट्रेस हमारे पास ये वैल्यूज़ हमारे पास गिवन थी ना, इनको हम क्या करते हैं साठ परसेंट बढ़ा देते हैं। कितना बढ़ा देते हैं, साठ परसेंट बढ़ा देते हैं। जब आप क्या करते हो एफ फोर वन फाइव या फिर एफ ई फाइव हंड्रेड आप यूज़ करते हो तो दोनों ही केसेज में आप क्या करते हो साठ परसेंट उसको बढ़ा देते हो। अगर आप लोगों ने डबली सेक्शन डिज़ाइन करा है, डबली रेनफोर्स्ड बीम अगर आप लोगों ने डिज़ाइन करा है तो उस केस में आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा जो आप लोग की कंप्रेशन में जो आप लोगों ने स्टील बार प्रोवाइड कराई है उसके लिए जो बॉन्ड स्ट्रेस है, जो कंप्रेशन में आप लोगों ने स्टील बार प्रोवाइड कराई है उसके लिए आप लोग को जो बॉन्ड स्ट्रेस है वो कितनी बढ़ानी पड़ेगी, ट्वेंटी फाइव परसेंट। कितनी बढ़ानी पड़ेगी, ट्वेंटी फाइव परसेंट। यानी कि अगर पहले कोई भी वैल्यू आप लोग के पास थी, फॉर एग्जाम्पल वन पॉइंट फाइव थी, ठीक है, तो वन पॉइंट फाइव को आप क्या करोगे, आप पच्चीस परसेंट बढ़ा दोगे तो कितना कर दोगे उसका एक सौ पच्चीस परसेंट आप निकाल दोगे, तो जो भी आप लोग के पास आएगी वो कंप्रेशन में आप लोग की एडजस्ट करेगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर थर्टी। इसमें कह रहा है for a thirty degree cranked और bent up bar the inclined length of crank is equal to. Guys होता क्या है कि हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा सीयर फोर्स आता है उस सीयर फोर्स को काउंटर एक्ट करने के लिए हम स्टीरप्स प्रोवाइड कराते हैं। क्या प्रोवाइड कराते हैं, स्टीरप्स प्रोवाइड कराते हैं जो हमारा बीम होता है, ठीक है। जब हम बीम डिज़ाइन करते हैं तो उस केस में स्टीरप्स हम प्रोवाइड करा देते हैं।
तो बीम को कई बार क्या होता है कि इसको कई कई तरीके से हम प्रोवाइड कराते हैं, वर्टिकल स्टीरप्स की फॉर्म में प्रोवाइड कराते हैं, कई बार हम उसको बेंट अप बार में प्रोवाइड कराते हैं, बेंट अप फॉर्म में। तो उसी की बात कर रहा है कि आप लोगों ने जो प्रोवाइड कराया है ना वो किस फॉर्म में प्रोवाइड कराया है, बेंट अप बार की फॉर्म में प्रोवाइड कराया है। और इसका नया नाम क्या होता है, जिसको हम क्रैंक्ड बार भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो क्रैंक्ड आप लोगों ने किया है ना, उस स्टील बार को इस तरीके से जो हम बेंड करते हैं, तो ये जो आपने बेंड किया है ना सर, इसका जो एंगल है वो कितना है, थर्टी डिग्री है, ठीक है, कितना है, थर्टी डिग्री है। तो आप ये बता दो, ये क्रैंक वाला जो लेंथ वाला पोर्शन होगा इंक्लाइंड वाला, इन्होंने मेंशन किया हुआ है, जो इंक्लाइंड लेंथ है आप लोग की क्रैंक की, इसको बता दो ये कितना होगा। तो इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, चलिए आ जाते हैं एक बार सॉल्यूशन देख लेते हैं। देखो गाइस, कुछ इस तरीके से हमसे बात कर बात कर रहा था, तो इस तरीके से हमने क्रैंक बार प्रोवाइड कराई है, ठीक है। ये हमको क्या है कि एक थर्टी डिग्री का एंगल दिया था जिस पे इंक्लाइन था, ये इंक्लाइन लेंथ हमको निकालनी है, ठीक है। तो हमको क्या करना पड़ेगा इसमें, हमारे पास पता है कि एक ट्रायंगल हमारे पास फॉर्म हो रहा है, ठीक है। तो ट्रायंगल के केस में होगा क्या, देखो जिन लोगों ने भी पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले करके पढ़ रखा है, वो इससे इसके अकॉर्डिंग क्या लगा देंगे, इसमें साइन लगा देंगे। तो जब साइन इसमें लगाएंगे तो साइन थर्टी आप लोगों का कितना हो जाएगा, साइन थर्टी हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर कितना आ जाएगा आप लोगों का डी, ठीक है, और हाइपोटेनियस आप लोगों का क्या जाएगा, जो इंक्लाइंड लेंथ है, अगर मान लो उसको हम एल ले लें तो एल is equal to निकालोगे तो कितना जाएगा, डी अपॉन साइन थर्टी करके आप लोग का आ जाएगा। और जब आप इसको सोल्व करोगे तो साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू होती है, तो कम्प्लीटली कितना आ जाएगा, टू डी हमारा आ जाएगा, ठीक है। अगर किसी ने हिंदी मीडियम से पढ़ा हुआ है तो उसने इस चीज़ को पढ़ रखा होगा, ट्रायंगल के केस में लाल बटे कक्का के फॉर्म में पढ़ रखा होगा, यानी कि जो आपका लंब होता है और जो कर्ण होता है, ठीक है। तो अगर ये लंब है और ये वाला क्या है, कर्ण है, तो हिंदी में कुछ इस तरीके से होता है, तो इसके अकॉर्डिंग भी आप साइन थर्टी इसमें लगा दोगे, ठीक है, और सोल्व करके इसको इंक्लाइन लेंथ को आप कैलकुलेट कर लोगे, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर आप लोग के पास हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, कितना, टू डी, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाता है, ऑप्शन नंबर टू डी, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाता है, जो कि टू डी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। हाँ, अगर ये पूछ लेना स्टूडेंट, अगर वो कवर्ड लेंथ पूछ ले, ठीक है, कि उसने जो कितनी लेंथ को वो कवर्ड कर पा रहा है, तो जो प्रोजेक्टेड प्रोजेक्टेड लेंथ होती है ना उसको कवर्ड लेंथ बोलते हैं। और इस वाली लेंथ को निकालने के लिए जिसको हम बेस बोलते हैं ट्रायंगल का, तो अगर बेस आपको निकालना है तो उसके लिए आप टेन थर्टी लगा देना, ठीक है। इस चीज़ को भी ध्यान रखना, कभी इस चीज़ को वो पूछ ले, ठीक है। यानी कि हमको क्या करना है, ट्रिग्नोमेट्री थोड़ी सी यूज करनी है बस। नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। इसमें कह रहा है development length is inversely proportional to. हमको पता है कि जो डेवलपमेंट लेंथ होती है वो हमको बतानी कि इनमें से किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, शियर स्ट्रेस के, स्ट्रेस इन बार के, बेंडिंग स्ट्रेस के या डिजाइन बॉन्ड स्ट्रेस के, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। सब लोग बताएंगे गाइस सही फॉर्मूला क्या होगा, इसका फॉर्मूला क्या होगा और इसका सही आंसर क्या होगा। मैं आप लोग को बताता हूँ। सबसे पहले डेवलपमेंट लेंथ होती क्या है।
ये देखो हम लोग क्या करते हैं, अगर मान लो कि ये हमारे पास कॉलम था और हमने यहाँ से क्या कर रखा है, इसमें बीम प्रोवाइड करा रखा है, तो हम जब इसमें रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कराते हैं तो रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कराने के साथ क्या होता है, कुछ रेनफोर्समेंट हम इस कॉलम में इसको दे देते हैं, ठीक है, ताकि ये जो हमारी स्लिप वाली कंडीशन होती है कि जो रेनफोर्समेंट है ये स्लिप ना कर पाए। तो यहाँ पे क्या करते हैं, उससे बचने के लिए हम कुछ लेंथ प्रोवाइड करा देते हैं। तो ये जो एक्स्ट्रा लेंथ हमने प्रोवाइड कराई है ना, इसी को बोल देते हैं हम डेवलपमेंट लेंथ। क्या बोल देते हैं गाइस, डेवलपमेंट लेंथ। अब ये जो डेवलपमेंट लेंथ होती है इसको कैलकुलेट करने का हमारे पास एक फॉर्मूला हमें गिवन है IS code में, इस फॉर्मूले का हम यूज करते हैं, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हमारे पास होता क्या है, L D is equal to होता है sigma S T into phi upon होता है फोर टो बी डी, ठीक है। जहाँ पे सिग्मा एस टी आप लोग के पास क्या है, स्ट्रेस इन स्टील है, फाई आप लोग के पास डाया है, टो बी डी जो है आप लोग के पास वो डेवलपमेंट जो बॉन्ड स्ट्रेस है आप लोग की वो है। तो जो डेवलपमेंट लेंथ है वो किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, बॉन्ड स्ट्रेस के, ठीक है, किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, बॉन्ड स्ट्रेस के। तो एल डी जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आई गया टाउ बी डी के, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाता है वो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है। अब टाउ बी डी की वैल्यू आप लोग की यहाँ पे देखो जनरली हमको दे रखा है कि जो आप लोग की कितनी है, zero point six newton पर एम एम स्क्वायर आप लोग की ली गई है, ठीक है। और फाई आप लोग को बताई दिया डाया होता है, और सिग्मा एस क्या आप लोग के पास जो स्ट्रेस आ रही है आप लोग की वो है, ठीक है। जिसका जो सही आंसर क्या हो गया वो हो गया ऑप्शन नंबर डी, जो कि क्या है आप लोग के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, डिजाइन बॉन्ड स्ट्रेस के, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर 32। इसमें कह रहा है कि the total length of bar having hook at the both ends. आप लोगों को बताना है जो टोटल लेंथ आप लोग की होगी वो कितनी होगी अगर आप लोगों ने हुक प्रोवाइड करे हैं, बार में हुक बनाए हैं दोनों एंड्स पे, ठीक है। दोनों एंड्स पे आप लोगों ने हुक बनाए, कुछ इस तरीके की बार आप लोगों ने प्रोवाइड करी है गाइस। यहाँ पे भी आप लोगों ने हुक प्रोवाइड करा है और यहाँ पे भी आप लोगों ने हुक प्रोवाइड करा है। तो उस केस में आप लोगों को टोटल लेंथ बतानी है, बार की टोटल लेंथ कितनी होगी। ये आप लोगों का क्वेश्चन डेवलपमेंट लेंथ वाले चैप्टर से ही है, तो इसका सही आंसर बताएंगे, सही आंसर क्या होगा, ठीक है। तो गाइस इसके हम सही आंसर की बात करेंगे, पहले हम देख लेते हैं क्वेश्चन में कहना क्या चाह रहा है। यहाँ पे देखो ये होता क्या है कि कुछ इस तरीके की हम लेंथ प्रोवाइड कराते हैं। अगर हम लोगों ने डेवलपमेंट लेंथ की बात करिए, टोटल लेंथ जब हम कैलकुलेट करेंगे तो 9D हम इस एंड पे प्रोवाइड कराते हैं और 9D हमारा ये यहाँ पर होता है। तो 9D और 9D ये कितना हो जाएगा आप लोग का 18 ये हो जाएगा, और एल आप लोग की क्लियर वाली जो डिस्टेंस होती है वो होती है। तो एल प्लस के जो आप लोग का टोटल 18 हो जाएगा, एल प्लस के 18D आप लोग की क्या आ जाएगी, जो टोटल लेंथ है बार की वो आप लोग की कैलकुलेट होकर के आ जाएगी, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर आप लोग का हो जाता है वो कितना हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है। कितना, एल प्लस के एटीन डी आप लोग का आ जाता है। एक सेकंड गाइज, यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है डी सही आंसर दे रखा है, लेकिन जनरली हम जो इसको प्रोवाइड कराते हैं, मैं आप लोग को बताता हूँ, इन्होंने पता नहीं नाइन डी क्यों दे रखा है, लेकिन ये लगभग एट डी आप लोग के पास होता है, क्योंकि जब ये हमारे पास क्या होता है, रेडियस होती है ना, तो ये जो हम प्रोवाइड कराते हैं इसको फोर डी हमारे पास ये रहता है और फोर डी हमारे पास ये रहता है, तो टोटल जो हम इसको प्रोवाइड कराते हैं वो हमारे पास लगभग कितना होता है, एट डी हमारे पास होता है, ठीक है। तो एट डी एट डी के हिसाब से भी ये सिक्सटीन आ रहा है और सिक्सटीन के हिसाब से भी ऑप्शन नंबर सी ही सही होना चाहिए, क्योंकि उसके अप्रोक्स तो कोई और हमको गिवन है नहीं ऑप्शन, ठीक है। हाँ, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी ही बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, क्योंकि कई बार होता है ना कि सर नाइन डी क्यों लिया है, यहाँ पे तो आप हमारा एट डी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है 2018 में ही ये हमारा पूछा गया था, तेईस सितंबर की मॉर्निंग शिफ्ट का ये हमारा पच्चीस सितंबर की। इसमें कह रहा है for a deformed bar conforming to I S seven hundred eighty six the design bond stress in limit state method shall be. आप लोग को बताना है डिफॉर्म्ड बार आप लोगों ने यूज करी है, ठीक है, क्योंकि मैंने आप लोग को दो तरीके की बार बताई थी, एक तो प्लेन बार बताई थी, जो प्लेन बार आप यूज कर रहे हो, जो आप लोग का किस केस में आता है, एफ ई टू फिफ्टी के केस में, और एक डिफॉर्म्ड बार। डिफॉर्म्ड बार की आप लोग को मैंने बताया था कि एफ ई फोर वन फाइव हो चाहे आप लोग का फाइव हंड्रेड हो, ये किस केस में आता है, डिफॉर्म्ड बार के केस में आता है। तो इस केस में जो आप लोग की जो बॉन्ड स्ट्रेस होती है वो बतानी कितनी होती है, तो हम उसको इंक्रीज कर देते हैं कितना, साठ परसेंट। अभी मैंने आप लोग को बताया था, ऊपर बताया था कि कितना इंक्रीज कर देते हैं उसको साठ परसेंट। और वहीं कंप्रेशन, जब आप लोगों ने कंप्रेशन जोन में रेनफोर्समेंट बार प्रोवाइड कराई है तो उस केस में आप इसको कितना बढ़ा देते हो, पच्चीस परसेंट बढ़ा देते हो। इस चीज़ को भी आप ध्यान रखना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, मैं पीछे बता चुका हूँ इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आ जाता है गाइज क्वेश्चन हमारा चैप्टर फोर से हम क्वेश्चन देखेंगे, जो डिज़ाइन ऑफ बीम है हमारा, ठीक है। जो बीम होता है आप लोग का क्या होता है, जो भी आप लोग का लेटरल लोड बीम आ रहा है, ठीक है, कोई भी स्ट्रक्चर जो लेटरल लोड को आप लोग का कैरी करती है वो आप लोग का क्या कहलाता है, एक बीम कहलाता है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बीम होते हैं हमारे, लेकिन यहाँ पे हम क्वेश्चन देखेंगे कि क्या क्या हमारे क्वेश्चन बनते हैं बीम से। ये हमारा पहला क्वेश्चन तेईस सितंबर को पूछा गया था मॉर्निंग शिफ्ट में। According to I S four five six two thousand what is the maximum spacing that is allowed for the vertical stirrups in a simply supported beam. Simply supported तो बीम है हमारे पास। अब हमने क्या करा, जो शियर फोर्स आ रहा है उसको काउंटरएक्ट करने के लिए हमने वर्टिकल स्टिरप्स प्रोवाइड कराए हैं। तो बताना है कि मैक्सिमम स्पेसिंग आप कितनी रखोगे, कि जो आप लोगों ने वर्टिकल स्टिरप्स प्रोवाइड कराए हैं उनके बीच की जो स्पेसिंग होनी चाहिए वो मैक्सिमम कितना रख सकते हैं। मैक्सिमम कितना रख सकते हैं, इसका मतलब क्या है सर, कि उससे ज़्यादा आप लोग की स्पेसिंग नहीं होनी चाहिए किसी भी केस में। तो इसका जो सही आंसर है वो बताएंगे सब लोग कमेंट करके कि सही आंसर क्या होना चाहिए। बिल्कुल गाइस, जिन लोगों ने भी आंसर ऑप्शन नंबर डी को सेलेक्ट किया उनका बिल्कुल सही है, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। मैं आप लोग को बता दूं, यहाँ पे आप लोग का डिफरेंट डिफरेंट केसेस के बारे में आप लोग को बता देता हूँ। I S four five six आप लोग का क्या कहता है कि the maximum spacing for shear reinforcement measured along the axis of member shall not be more than zero point seven five D for vertical stirrups.
वर्टिकल स्टीरप्स के केस में आप लोग का 0.75 डी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। साथ ही आप लोग का जो इंक्लाइंड है, इंक्लाइंड स्टीरप्स के केस में अगर आप लोगों ने जो 45 डिग्री के एंगल पर अगर आप लोगों ने बेंड किया है उसको, तो उस केस में जो वर्टिकल स्टीरप्स आप लोगों ने प्रोवाइड, सॉरी इंक्लाइंड स्टीरप्स जो आप लोगों ने प्रोवाइड कराए हैं, उनकी जो मैक्सिमम स्पेसिंग है वो किसके बराबर होनी चाहिए, डी के। ठीक है, अब क्वेश्चन ये बनता है सर ये डी क्या है, तो डी आप लोग के पास क्या होता है, इफेक्टिव डेप्थ होता है। जो भी आप लोगों ने बीम है, ठीक है, देखो कहाँ से कहाँ चीज़ों को लिंक करा गया है, ये आप लोगों ने रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करा है, ये बीम का क्रॉस सेक्शन है, तो ये जो आप लोग की डेप्थ होती है इसी को हम क्या बोलते हैं, इफेक्टिव डेप्थ बोलते हैं। अगर आप वर्टिकल स्टीरप्स प्रोवाइड करा रहे हो तो उस केस में आप लोगों का सेवेंटी फाइव डी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, और आप लोग अगर क्या कर रहे हो कि आप लोगों ने अगर इंक्लाइंड स्टीरप्स प्रोवाइड कराएं तो उस केस में आप लोगों का डी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इसमें एक चीज़ और ली जाती है डी या फिर थ्री हंड्रेड एम एम, ठीक है, और यहाँ पे भी आप लोग का डी या फिर थ्री हंड्रेड एम एम, ये आप लोग का इस तरीके से लिया जाता है, यानी कि zero point seven five D और तीन सौ एम एम में से ज़्यादा इनमें से नहीं होनी चाहिए, और यहाँ पे भी डी और तीन सौ एम एम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे जो मैक्सिमम आप लोग का आ जाता है वो कितना आ जाता है, तीन सौ एम एम आ जाता है कि तीन सौ एम एम से आप लोग का ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि spacing shall not be exceed three hundred M M, three hundred M M से आप लोगों की ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, चाहे वो आप लोग का इंक्लाइंड हो या फिर आप लोगों का जो वर्टिकल स्टीरप्स है, दोनों ही केस में। इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। मैक्सिमम थ्री हंड्रेड एम एम होती है और जो लेना होता है वो डी और zero point seven five D होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आप लोग का क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, तेईस सितंबर की ये इवनिंग शिफ्ट में पूछा गया था। इफेक्टिव स्पैन हमको बतानी है, सिंपली सपोर्टेड बीम के केस में आप लोग की जो इफेक्टिव स्पैन होती है वो कितनी होती है। इसका आंसर कोई भी गलत नहीं करेगा, बहुत आसान क्वेश्चन है गाइस। यहाँ पे कह रहा है कि क्लियर डिस्टेंस होती है बिटवीन सपोर्ट, सपोर्ट के बीच की क्लियर डिस्टेंस होती है, या फिर half of the clear distance plus width of the column, जो आप लोग की हाफ होगी, जो क्लियर स्पैन होगी उसका हाफ कर दो, और जो आप लोग की विड्थ होगी उसको क्या कर दो, कॉलम की ऐड कर दो, ये होती है। या फिर zero point seven times of clear distance between support, जो आप लोग की क्लियर डिस्टेंस है उसका जीरो पॉइंट सेवन टाइम्स होता है, ये होता है। या फिर आप लोग का centre to centre distance between support, जो आप लोग की सपोर्ट है उनके बीच की जो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस होती है उस वो होता है इफेक्टिव स्पैन। तो बिल्कुल सही आंसर गाइस ऑप्शन नंबर डी जिन लोगों ने भी सेलेक्ट किया उनका बिल्कुल सही आंसर है कि सेंटर टू सेंटर आप लोग की डिस्टेंस होती है बिटवीन सपोर्ट, ठीक है, वो आप लोगों का क्या आ जाता है, इफेक्टिव स्पैन आ जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे लिखी हुई, मैंने आप लोग को बता दिया है, बाकी आप देख सकते हो, ठीक है। टेलीग्राम पे मैं आप लोग को प्रोवाइड करा दूंगा, टेलीग्राम पे आप सर्च कर लेना वीआईपी एडवांस टेक, वहाँ पे मैं आपको pdf ये प्रोवाइड करा दूंगा। जो भी 2018 के क्वेश्चन थे जो भी कराए हैं वो सारे मैं आप लोग को प्रोवाइड करा दूंगा। चलो नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट आ जाता है आप लोग का 2018 का, ये 25 सितंबर का मॉर्निंग शिफ्ट का है। As per I S four five six two thousand the minimum beam width required for the reinforcement concrete beam for two hour of fire exposure is. देखो गाइस, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और SSC JE में पहली बार ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, पहली बार ये क्वेश्चन पूछा गया था, उससे पहले कभी ये क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ, तो न्यू क्वेश्चन है। मैं आप लोग को बताता हूँ कि क्या क्वेश्चन मैं कहना चाह रहा है। आप लोग को बताना है जो I S four five six two thousand आप लोग का, इसके अकॉर्डिंग मिनिमम बीम विड्थ, जो आप लोग बीम प्रोवाइड कराते हो ना, इस बीम की मिनिमम विड्थ कितनी होनी चाहिए अगर वो आप लोग का जो बीम है वो फायर के कांटेक्ट में है। किसके कांटेक्ट में? फायर के कांटेक्ट में है। और जो हम फायर एक्सपोजर लेते हैं ना आरसीसी के केस में, वो हम लेते हैं आवर की फॉर्म में। किस में लेते हैं? आवर की फॉर्म में। और जो आप लोगों का फायर एक्सपोजर है ना वो कितना है? टू आवर है। अगर आप लोगों ने फायर एक्सपोजर जो है वो टू आवर लिया है तो मिनिमम विड्थ जो होगी आप लोग की बीम की वो कितनी होगी, ये आप लोग का I S four five six कितनी बीम, कितनी बीम विड्थ के लिए बोलता है, ये हमको बताना है। फिर क्वेश्चन आप पूछोगे क्या सर फायर एक्सपोजर केवल टू आवर के लिए होता है, वन आवर के लिए कुछ नहीं होता है, वन पॉइंट फाइव आवर के लिए कुछ नहीं होता है, थ्री आवर के लिए कुछ नहीं होता है, फाइव आवर के लिए कुछ नहीं होता है। मैंने कहा देखो जो आप लोग का I S four five six two thousand है ना, ये आप लोग की मिनिमम विड्थ के बारे में बताता है बीम की, और वो अलग अलग फायर एक्सपोजर सिचुएशन में बताता है कि अलग अलग फायर जो आप लोग का एक्सपोजर सिचुएशन होगी उस केस में आप लोग की बीम की जो विड्थ होगी वो कितनी होगी, ठीक है। मैं आप लोग को बताता हूँ, यहाँ पे पहले ऑप्शन दिखाता हूँ कि ऑप्शन क्या क्या आप लोग के पास गिवन है। ये चार ऑप्शन आप लोग के पास हैं, इनमें से आप लोग को सही आंसर बताना है। तो इसका जो सही आंसर है गाइज ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर है, टू हंड्रेड एम एम। मैं आप लोग को बताता हूँ कैसे। यहाँ पे देखो, fire resistance of structural element is expressed in term of time in hour. देखो सबसे पहले देखो जो फायर आप लोग का होता है, फायर रेजिस्टेंस जो आप लोग का होता है, ठीक है, वो आप लोग का एक्सप्रेस्ड करा जाता है टाइम की फॉर्म में, और वो क्या होता है आप लोग का आवर होता है। ये चीज़ आप लोग को समझ में आ गई। उसके बाद देखो fire resistance depends upon the detail of member size, cover of steel reinforcement और टाइप्स ऑफ एग्रीगेट। इन सारी चीज़ों के ऊपर आप लोग का फायर रेजिस्टेंस जो होता है वो डिपेंड करता है। अब मैं आप लोग को जो क्वेश्चन रिलेटेड था वो सारी चीज़ें आप लोग को बताता हूँ। पहले देखो हमसे क्वेश्चन में पूछा क्या गया, आवर हमको कितना दे रखा है, टू। यहाँ पे देखो फायर रेजिस्टेंस दे रखा आवर में। उसके बाद हमसे विड्थ हमसे पूछी है कि विड्थ बता दो कितनी होगी, तो 200 हंड्रेड mm हमारा आंसर हो जाता है। पहले तो हम क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं, सही आंसर कितना हो जाता है, 200 mm बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। उसके बाद अगर वो हमसे पूछ लेता कि अगर आपके पास सेक्शन कैसा है, फ्लेंज सेक्शन है, कैसा है, फ्लेंज सेक्शन है, तो विड्थ ऑफ वेब जो आप लोग का होता है फ्लेंज में, जो वेब जो आप लोग का होता है ना कि इस तरीके का जैसे टी सेक्शन होता है, तो ये आप लोग का कैसा होता है, फ्लेंज ये हो गया और वेब वाला पोर्शन ये हो गया, तो इसकी जो विड्थ की वेब होती है, वेब वाला जो पोर्शन होता है, इसकी जो विड्थ होती है ये कितनी हो जाएगी, 125 mm, ठीक है। और अगर ओवरऑल डेप्थ की बात करें फ्लोर की, तो वो कितनी होनी चाहिए, अगर फ्लोर की बात करो तो वो 125 mm होनी चाहिए। वैसे ही अलग अलग सिचुएशन के लिए Exam में ये पूछा जाता है कि मिनिमम विड्थ कितनी होनी चाहिए बीम की। जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आप लोग के लिए केवल इतना पोर्शन है कि अलग अलग फायर सिचुएशन केस में आप लोग की जो विड्थ होगी बीम की वो कितनी होगी। इसमें से भी आप लोग को कौन कौन सी याद करनी है, वन वाली याद करनी है, वन पॉइंट फाइव वाली और टू वाली, ये याद करनी कि इन तीनों केस में आप लोग की जो होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, टू हंड्रेड एम एम आप लोग के पास होनी चाहिए जो विड्थ आप लोग की होगी बीम की, ठीक है। फोर के केस में कई बार पूछ लेता है तो टू एट्टी आप लोग की होनी चाहिए। समझ में आई बात कि मिनिमम आप लोग कितना विड्थ रख सकते हो, इससे कम तो आप लोग किसी भी कीमत पे नहीं रखोगे।
तो thank you guys for watching this video. आप लोग को वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो, ठीक है। मैं आप लोगों को टॉपिक वाइज और सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ 2018 के, और यूट्यूब पे ये चीज़ किसी ने नहीं करा रखी है, तो अगर हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करो। Thank you so much.